कल सीबीसी बोर्ड ने क्लास 10 और 12 का मार्क्स जो है वो रिलीज किया उसमें तमाम बच्चों ने 95% गेन करके 95% प्लस गेन करके अपने बोर्ड में टॉप किया अपने जिले में टॉप किया कुछ बच्चे औसतन मार्क्स लाकर के पास हुए लेकिन कुछ बच्चे ऐसे भी थे जो इस परिच्छा को उत्तिर्ड नहीं कर पाए क्लास 10 या फिर क्लास 12 को पास नहीं कर पाए भाई देखिए पास होने वाले टॉप करने माले सभी बच्चों को हमाई तरफ से धेड़ सारी सुभकामना है लेकिन साथ ही साथ मैं उन बच्चों को यह संदेश देने के लिए यहां पर आपके साथ जुड़ा हूँ कि अगर आप किसी भी कारण बस अपनी परिच्छा को उत्तिर्ड नहीं कर पाए तो किसी भी प्रकार से यहां से डाउन मत होईएगा कि आप असफल हो गए तो अब आप कुछ कर नहीं पाएंगे ऐसा कुछ भी नहीं है जीवन आप जा करके देखिएगा क्लास 12 फेल होने वाला चात्र भी एक अधिकारी बनता है तो मेरे भाई मेरे बंदू मेरे छोटे भाईयों मेरी बहनों आप अगर यह वीडियो देख रहे हैं तो किसी भी प्रकार से डिमोरलाइज नहीं होएगा और अभिभावकों से मेरा करव अधनिवेदन है कि किसी भी ऐसे बच्चे को अगर आपका बच्चा कम मार्क लेके आया है या फिर आपका बच्चा अनुत्र हो गया तो ऐसा नहीं कि जीवन में अब वो कभी सफल ही नहीं हो पाएगा आप किसी भी प्रकार से उसे टॉर्चर मत करिएगा क्योंकि आज के बच्चों में उतना पेसेंस है नहीं कि वो आपके टॉर्चर को सह जाएंगे और कोई गलत कदम उठा जाएंगे इसलिए किसी भी प्रकार से आप अपने बच्चे को टॉर्चर नहीं करिएगा उसे प्रेणा दीजिएगा उसे और कहानिया सुनाईएगा ऐसी जहां लोग अपनी क्लासेज में अनुक्तिर होने के बाद भी आगे की का जो सफर रहा है उसे उन्होंने बहुत ही जिम्मेदारना तरीके से निभाया और वो आगे चल करके एक महान हस्ती की रूप में उभर करके सामने आए तो आप सभी से मेरा निवेदन है अगर आप बच्चे हैं या फिर आप अभिभावक हैं अगर आप किसी भी प्रकार से फेल हो गया या फिर आपका कम मार्क आया है कोई दिक्कत नहीं है यार फिर से प्रयास करो दुबारा प्रयास करो बोर्ड आपको फिर से मौका देगा आप जाईए और अधिक मेनत करके फिर से प्रयास करके ज् उठाइए धन्यवाद